हालो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में बात करेंगे अठारा बाई पचीस कि 900 स्कॉयर फिट हाउस प्लान के बारे में जो की 3BS के है तो दोस्तो कुछ इस प्रकार का डिजाइन है यहां पे आधा डिजाइन कम्प्लीट है ताकि वीडियो बड़ा ना हो जाए है और यह नौर्थ हाउस पेसिंग प्लान है अठारा चावडाई हो पचास फिट लंबा बिल्डप एरिया है यहां पे सुरू होगा आपका मेंडोर इंट्री होगी यहां से और चार बाई सेवन का गेट रहेगा है कि उसके बाद आपको मिल जाएगा है कि ड्रॉइंग रूम है जोकी सोला फिट दस इंच लंबा और कि साथ पिट ग्यारा इंच चोड़ा है कि यहीं पर बगल में आपको एक बिंडो मिल जाएगा कि यहां पर रहेगा एक बिंडो कि यहां पर रहेगा एक बिंडो कि कि इसके आगे आपको मिल जाएगा बाकी एरिये में डाइनिंग एंड किचन यहीं पर बगल में डाइनिंग हाल होगा और बगल में किचन आपका सठो जाएगा यहां पर होगा किचन किचन में भी आपको एक बिंडो यहां पर मिलेगा इदर हो जाएगा आपका डाइनिंग हॉल इदर किचन हो जाएगा कि उसके बाद आता है अपका बेडरूम का डोर कि यहां पर बेडरूम का आइकन बना हुआ है जो कि याट फिट चाओड़ा है और बारा फिट लंबा है बेडरूम कि इसके बाद यहां पर टोइलेट का डोर आ जाएगा आपका जो कि अटैच टोइलेट है बेडरूम से अटैच है यहां पर 6 फुट लंबा और 4 फुट साथ इंच चोड़ा रहेगा उसके बाद यहां पर आपको एक डोर मिल जाएगा टोइलेट का जो कि कॉमेंट टोइलेट है कि यह भी छेपुट लंबा रहेगा टोइलेट और चार फिट साथ इंच चोड़ा रहेगा यहां पर आइकन बना हुआ है टोइलेट का इसके बाद प्रेंट्स इंदर एक और बेडरूम है इधर एक डोर है बेडरूम का यहां पर बेडरूम का आइकन बना हुआ है जो कि 9 फिट लंबा है और 8 फिट चोड़ा है यहां पर जो अंदर का दिवाल है उपाइप इंच का रहेगा और यहां भी एक बेडरूम है यहां पर भी देखिए आइकन बना हुआ है यह बेडरूम 7 फिट 10 इंच चोड़ा और यहां पर 9 फिट लंबा है इदर उपर वाले बेडरूम में भी एक अठेट टॉयलेट है आपका जो कि 4 फिट 7 इंच चोड़ा और 6 फिट लंबा है यह है आपका बाहर का वाल यह अंदर का वाल बाहर का वाल रहेगा 9 इंच का अंदर का वाल रहेगा 5 इंच का और बेडरूम में दो बिंडो रहेगा यहां बिंडो रहेगा यहां बिंडो रहेगा इधर बिंडो इधर बिंडो यहां पर बेंटिलेशन रहेगा टॉयलेट में कि तीनो टॉयलेट में बेंटिलेशन रहेगा बेंटिलेशन 14 इंच का कि यह नौर्थ फेसिंग प्लान है इस बेडरूम में भी एक बिंडो रहेगा और यहां इस्टियार के बगल में एक बिंडो रहेगा और यहां भी एक बिंडो रहेगा तो में डोर के जस्ट बगल ही आपका इस्टियार है 18 बाई 50 का बिल्डप एरिया है यह कॉलम का पोजीशन देख रहेजिए छेस साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चाओदा तो यहां पे चाओदा कॉलम आपको देना पड़ेगा कि नौर्थ पेस आउस पलान है तो यहां पे बिल्डिंग का कोस्ट आएगा बारा लाक और चाओदा कॉलम देना पड़ेगा नौबाइनो साइच कॉलम चाओदा साइच नौबाइनो बिल्डिंग कोस्ट बारा लाक तो प्रेंट से यह था नौर्थ हाउस पेसिंग प्लान जो कि अठारा बाइप चीज का बिल्डप एरिया है वीडियो कैसा लगा लाइक करें शेयर करें और चैनल को सस्क्राइब जरूर करें ताकि और भी वीडियो मिल सकें आपको